नमस्कार साथियों, एक बार फिर से new light with Deepak में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज काम और समय का ये छठवां भाग है और अगर आप इस छठवें भाग को अच्छे से आज देखते हैं तो कार्य क्षमता पर आधारित, जो ये छठवें भाग में मैं पढ़ाने वाला हूं कार्य क्षमता पर आधारित, तो कार्य क्षमता से संबंधित कोई भी प्रश्न आपका परीक्षा में नहीं छूटेगा। आज आप 100% कार्य क्षमता पर सवाल जैसे भी आती है आप सारी सवाल लगा लेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करते हैं ये सब में काम आएगी। कार्य क्षमता, कार्य क्षमता का मतलब समझते हैं, पहले समझ लीजिए कार्य क्षमता। उदाहरण के लिए जैसे आपके पास कोई काम है और आप गए मजदूर की तलाश में, आपको दो मजदूर दिखे, एक ए और एक बी। आपने ये देखा कि जो ए है वो जो भी आपके पास काम है उस काम को ए 5 दिन में कर लेगा, लेकिन दूसरे के पास जब गए उससे पूछे तो वो बोला कि मैं इस काम को करने के लिए 8 दिन लगा दूंगा। मतलब पहले ने कहा कि मैं 5 दिन में कर लूंगा, दूसरे ने कहा मैं इसी काम को 8 दिन में कर लूंगा। तो आप बताइए किसकी कार्य क्षमता ज्यादा है? यकीनन जो कम समय में कर ले रहा है उसकी कार्य क्षमता बहुत ज्यादा है, जो ज्यादा समय ले रहा है उससे। तो इसका मतलब कि मजदूरी भी आप ज्यादा किसको देंगे? जो ज्यादा तेज काम कर रहा है। जो 5 दिन में ही काम कर ले रहा है उसको ज्यादा पैसा दोगे आप प्रतिदिन, या जो 8 दिन लगा रहा है उसको? जाहिर सी बात है जो तेज काम कर रहा है उसको आप ज्यादा पैसा देंगे क्योंकि वो उतने ही समय में ज्यादा काम कर देगा। तो कहने का मतलब कि कार्य क्षमता पर आधारित जो प्रश्न आते हैं इनमें 2-3 चीजें पूछी जाती हैं। एक तो यह पूछा जाता है कि कार्य क्षमता अगर इस अनुपात में है तो कितने समय में ये दोनों कार्य करेंगे, यानी कार्य क्षमता को लेकर के समय पूछा जाता है और समय को लेकर के कार्य क्षमता पूछा जाता है, पहला। दूसरा, कार्य क्षमता के ही हिसाब से मजदूरी मिलती है, समय के हिसाब से मजदूरी नहीं मिलती। जो जितना ज्यादा समय लगाएगा उसको उतना ही कम मिलेगा। तो कार्य क्षमता के अनुसार, यानी जो ज्यादा तेज काम करेगा उसको ज्यादा मजदूरी, जो धीमा काम करेगा उसको कम मजदूरी। तो इसी पर आज हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे, तो पूरा देखिएगा, आप अच्छे से समझ जाएंगे। पहला प्रश्न आपके सामने है, ए किसी कार्य को 10 दिन में एवं बी उसी कार्य को 15 दिन में कर लेता है, तो दोनों की कार्य क्षमता का अनुपात क्या है? बहुत सरल प्रश्न है ये, अगर परीक्षा में आता है तो इसे लगाने के लिए 1 सेकंड चाहिए आपको बस, लेकिन इस 1 सेकंड के लिए आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा। तो पहले कॉन्सेप्ट समझ लीजिए, तब 1 सेकंड में लगाइए, लग जाएगा। देखिए, जो समय होता है और कार्य क्षमता होती है, कार्य क्षमता इन दोनों का विलोमा अनुपात संबंध होता है। कैसा संबंध होता है? विलोमानुपात। एक होता है समानुपात और एक होता है विलोमा अनुपात। समानुपात का मतलब होता है कि जब एक तरफ बढ़े तो दूसरी तरफ भी बढ़े। उदाहरण के लिए अगर 5 पुस्तक का मूल्य 5 रुपए है तो 10 पुस्तक का मूल्य 10 रुपए होगा, 2 पुस्तक का मूल्य 2 रुपए होगा। यहां पर पुस्तक की संख्या बढ़ी तो पुस्तक का मूल्य भी बढ़ गया, पुस्तक की संख्या घटी तो पुस्तक का मूल्य भी घट गया। तो इस संबंध को अनुलोमानुपात या समानुपात कहते हैं, यानी कि सीधा संबंध बोलते हैं। लेकिन अगर एक व्यक्ति है जो 5 पेज, मान लीजिए मैं लिखावट की बात कर रहा हूं, एक व्यक्ति 5 पेज प्रति 1 घंटे में लिखता है और उसे पूरा लिखने के लिए 5 घंटे लगते हैं, और दूसरा व्यक्ति है एक पेज प्रति 10 पेज ही 10 पेज लिख लेता है 1 घंटे में, तो उसे उसी मतलब पूरे पेज को लिखने के लिए, 5 पेज को लिखने के लिए 2.5 घंटे ही लगेंगे, क्योंकि इससे ये तेज काम कर रहा है, जस्ट डबल, तो इसका मतलब बिल्कुल आधा समय लगेगा। और अगर वो 2.5 पेज ही लिख पाता है तो इसका मतलब वो 10 घंटे लगा देगा। तो आपने क्या देखा कि जब एक तरफ कार्य क्षमता बढ़ती है तो समय घटता है, और कार्य क्षमता घटती है तो समय बढ़ता है, यानी एकदम उल्टा संबंध है। तो यहां भी समय और कार्य क्षमता पर आधारित जो प्रश्न है, तो हम क्या देखेंगे, दो लोग हैं ए और बी, यहां भी लिख देते हैं ए और बी। समय, कार्य क्षमता, ए किसी काम को 10 दिन में करता है, बी उसी काम को 15 दिन में करता है। दोनों की कार्य क्षमता क्या है? दोनों की कार्य क्षमता है 15:10, काट दीजिए, 5 तिहाई 15, 5 दूनी 10, और ये आपका आंसर तैयार। नहीं समझ में आया? कोई बात नहीं है, समझिए। समय और कार्य क्षमता का उल्टा संबंध है, मैंने आपसे बताया। तो जब उल्टा संबंध है तो इसका मतलब कि जो ए जितना समय ले रहा है और बी जितना समय ले रहा है, इसी समय का ही तो उल्टा कार्य क्षमता होगी। बिल्कुल। तो 10 जो ए के सामने है वो 10 चला जाएगा बी के सामने, और जो बी के सामने है वो चला आएगा ए के सामने, और 15:10 कार्य क्षमता हो गया। अब ये दोनों संख्याएं 5 से कट जाती हैं, तो हमने 5 से काट दिया तो 3:2 आ गया, और यही दोनों की कार्य क्षमता है। ए और बी की कार्य क्षमता का अनुपात क्या होगा? 3:2। एक सवाल और देख लेते हैं।
सुनिए ध्यान से, ए और बी किसी कार्य को क्रमशः 15 दिन एवं 25 दिन में कर लेते हैं, दोनों की कार्य क्षमता का अनुपात बताओ। तो ए और बी यही है, ए 15 दिन में कर लेता है और बी 25 दिन लगाता है, तो दोनों की कार्य क्षमता निकालनी है तो उल्टा कर दो, 25 अनुपाते 15, 5 से ये भी कट जाएगा, 5 पचे 25, 5 3 15, तो यहां कार्य क्षमता का अनुपात क्या आ गया, 5:3। मुझे उम्मीद है कि अब आप कर लेंगे। जब दो लोग हों, दोनों के समय का समय दिया हो, कार्य क्षमता पूछे तो आप उलट करके उसका अनुपात निकाल लीजिए, और ठीक इसी का उल्टा कर दे, कार्य क्षमता देकर समय पूछे तो उसे भी उलट दो। उदाहरण के लिए अगर ये कह दे कि ए की कार्य क्षमता और बी की कार्य क्षमता में 5:3 का अनुपात है, ए की कार्य क्षमता और बी की कार्य क्षमता में 5:3 का अनुपात है, तो दोनों उस काम को कितने अनुपात में करेंगे, यानी उनके काम करने के समय का अनुपात क्या होगा, उलट दीजिए। तो कार्य क्षमता से समय भी उलट दीजिए और समय से कार्य क्षमता भी उलट दीजिए, बस आपका काम हो गया। लेकिन एक चीज का ध्यान रखिएगा कि ये उलटने वाली प्रक्रिया केवल दो लोगों में ही लागू होगी। जैसे ए और बी के साथ, वैसे ही राम और श्याम के साथ। सिर्फ दो लोगों की ही तुलना जब होगी तभी आप उलटेंगे, तभी ये हो पाएगा। अगर दो से ज्यादा लोग हो गए, तीन लोग हो गए, चार लोग हो गए, तब उलटने वाली प्रक्रिया नहीं काम करेगी। तब आपको एक नियम सीखना है, तो उस नियम को आप यहां भी सीख लीजिए, मतलब यहां भी लगा सकते हैं, दो लोगों में भी और तीन लोगों में भी और चार लोगों में भी। तो उस नियम को पहले सीख लीजिए, तब आपको आगे बढ़ते हैं, दिखाते हैं। ये तो मैंने ट्रिक से बताया कि आप जल्दी से कैसे, अगर दो लोग रहेंगे तो कर लेंगे। ए और बी की जो काम करने का समय है वो क्रमशः 10 दिन और 15 दिन का है, ठीक है। और कार्य क्षमता के बारे में अभी मैं, चूंकि दो लोग हैं तो उलट दीजिए, काम बन गया, लेकिन मैं उलटने वाला नहीं, मैं वो नियम सीखना चाहता हूं जिससे सिर्फ दो ही लोग नहीं, तीन लोग हो जाएं, चार लोग हो जाएं और पांच लोग हो जाएं, तब सब में वो काम करे। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, इन दोनों को अंश के रूप में ऊपर लिख करके इनके नीचे हर लगा दीजिए। क्यों करेंगे ऐसा, उसका रीजन मैं अभी आपको बताऊंगा। पहले समझिए, कोई भी पूर्णांक संख्या है, आप उसको भिन्न बनाना चाहते हैं तो उसके हर के रूप में एक लिख सकते हैं। उदाहरण के लिए अगर केवल 20 लिखा है और आप इसे भिन्न बनाना चाहते हैं तो आप 20/1 लिख सकते हैं। जहां 20 का जो मतलब है वही मतलब 20/1 का भी है, कोई दिक्कत नहीं है।
अब ये क्यों लिखे वो आपको आगे समझ में आएगा। समय और कार्य क्षमता का विलोमा अनुपात का संबंध है। तो 10/1 दिन में ए करता है, 15/1 दिन में बी करता है, तो उलट दीजिए कार्य क्षमता में 1/10 अनुपात 1/15। 10 चला गया नीचे, 1 चला गया ऊपर, 15 चला गया नीचे, 1 चला गया ऊपर, उलट दीजिए। 3 लोग हैं तो 3 अनुपात रहेगा, तो तीनों को उलटिए। अभी आगे आएगा, पहले इसको लगा लीजिए। उलटने के बाद अब ये भिन्न क्या जोड़ की तरह हल होगा। 10 और 15 का लघुत्तम होता है 30, 30 ले लीजिए। 10 तिहाई 30 होता है तो 1 तिहाई 3, 15 दूना 30 होता है तो 1 दूना 2। लघुत्तम से कोई मतलब नहीं है, जो अंश के रूप में अनुपात आया है वही आपका आंसर हो जाएगा 3:2। यही तो आया था ना उलटने वाले में। तो चूंकि दो लोग रहते हैं तो उलटने वाला काम कर जाता है, तीन लोगों में काम नहीं करता। तो तीन लोगों वाला भी देख लीजिए। अगली ए किसी कार्य को 10 दिन में, बी उसी कार्य को 15 दिन में और सी उसी कार्य को 20 दिन में करता है। 10, 15 और 20 दिन में करते हैं, तो तीनों की कार्य क्षमता का अनुपात क्या है? तो तीन लोग यहां पर हो गए A B C, A B C। तीन लोग होंगे तब भी विलोमानुपात, पांच लोग होंगे, चार लोग होंगे तब भी विलोमानुपात समय और कार्य क्षमता का। ए 10 दिन में करता है तो आप क्या लिखेंगे 10/1। बी 15 दिन में करता है 15/1, सी 20 दिन में करता है 20/1। और कार्य क्षमता के लिए उलट दीजिए 1/10, 1/15, 1/20। ऐसे ही चार लोग हैं तो चारों का भी। अब क्या करना है, 15, 20 और 10 का लघुत्तम निकाल दीजिए, 60 आएगा। 10 छंग 60, 15 चौको 60, 20 तिहाई 60। नीचे वाले से कोई मतलब नहीं है, आपका आंसर आ गया 6 4 3। यानी इन तीनों की कार्यक्षमता है 6:4:3। मुझे उम्मीद है कि आपको अब समझ में आ गया कि जब दो लोग रहेंगे तो हम सीधा उलट देंगे, काम बन जाएगा, और अगर तीन लोग हो जाएंगे तो हम ऐसे करेंगे, चार लोग हो जाएंगे तब भी ऐसे करेंगे। लघुत्तम से कोई मतलब नहीं है, जो ऊपर आया है वही आंसर है। चलिए कुछ सवाल और करते हैं। सवाल है ए एवं बी की कार्यक्षमता का अनुपात 2:3 है। यदि ए को 2000 रुपए मिलता है तो बी को कितना रुपए मिलेगा? मजदूरी की बात हो रही है। कार्य क्षमता कितनी है? 2 3। ए को 2000 मिलता है तो बी को कितना मिलेगा ये आपको बताना है। देखिए आपको मैं एक जुगाड़ बता रहा हूं, उसे आप ध्यान में रखिएगा कि कार्य क्षमता से ही मजदूरी का निर्धारण होता है, कार्य क्षमता से ही मजदूरी मिलती है और आपके प्रश्न में कार्य क्षमता को ही दिया है, इसलिए आपको कोई परेशानी मोल लेनी ही नहीं है, सीधा आपका काम हो जाएगा। देखिए ए और बी की जो कार्य क्षमता है वो कितना है, 2:3 है, 2:3, ये है कार्य क्षमता। अब 2 मतलब 2000, क्योंकि कह रहा है ना कि ए को 2000 रुपए मिलता है तो बी को कितना मिलता है ये पता नहीं है, तो बी को निकालना है। तो कुछ मत करिए, सबसे सरल तरीका क्या है, देखिए 2 बराबर 2000, ये लिखा है ना 2 बराबर 2000, 2 बराबर 2000, तो 1 बराबर क्या होगा, काट दीजिए, 2 1 कम 2, 2 0 में 0, 2 0 में 0, 2 0 में 0, 1 बराबर 1000। ये जो मैं नियम बता रहा हूं ये नियम सिर्फ इसी सवाल में नहीं, सभी सवालों में काम करेगा, इसलिए ये ऐसा नियम है जो शाश्वत है, कहीं बदलने वाला नहीं है। ट्रिक हर जगह नहीं काम करती, लेकिन जो नियम सीखते हैं परंपरागत नियम, वो हर जगह काम करता है। चूंकि 2 बराबर 2000, ये 2 बराबर 2000 क्यों? क्योंकि ए को 2000 रुपए मिलता है और ए का जो अनुपात है वो 2 है, तो 2 बराबर 2000, तो अपने से आप निकालिए कि 1 बराबर क्या होगा। वो 1 बराबर पूछा नहीं है, आपको तब भी निकालना है। 1 बराबर क्या होगा, 1000। इसमें आप इसका भाग कर देते हैं क्योंकि 1 का मान निकालने के लिए हमेशा भाग होता है। अब आपको क्या निकालना है, 3 बराबर क्या होगा, तो 3 में 1000 का गुणा कर दो, कितना आ जाएगा, 3000 रुपए। आंसर हो गया, बी को कितना मिलेगा, 3000। ए को 2000 तो बी को कितना मिलता है, 3000। इसी में समझ लीजिए, और यदि सवाल में इस तरह से होता कि ए और बी के कार्य क्षमता का अनुपात 2:3 है, यदि बी को 1800 रुपए मिलता है तो ए को कितना मिलता है, तो आप बी के सामने 1800 लिखेंगे और ए के सामने प्रश्नवाचक चिन्ह। अब आप ऐसे हल करेंगे, 3 बराबर 1800 तो 1 बराबर क्या होगा, 3 6 18, 1 बराबर 600। इसलिए 2 बराबर क्या होगा, 2 में 600 का गुणा कर दो, 6 दूनी 1200, ए को कितना मिलेगा, 1200। ऐसे ही अगर 3 लोग भी हैं तो तीनों लोगों का भी निकल जाएगा।
अगले सवाल है, ए किसी काम को 15 दिन में, बी उसी काम को 20 दिन में कर लेते हैं। यदि ए को प्रतिदिन 320 रुपए मिलता है तो बी को प्रतिदिन कितना मिलेगा? अब आप सोच करके बताइए कि इस प्रश्न और पीछे वाले प्रश्न में क्या अंतर है। पीछे वाले प्रश्न में समय नहीं दिया था, केवल कार्य क्षमता दिया था, और चूंकि कार्य क्षमता से ही मजदूरी निकलती है इसलिए वो प्रश्न बहुत सरल हो गया था। इस प्रश्न में कार्य क्षमता के बारे में नहीं दिया है, बल्कि समय दिया है कि कितना कितना समय लगाते हैं, और फिर ये भी दिया है कि कौन कितना मजदूरी पाता है, जो नहीं पाता उसका बताना है कि कितना वो पाएगा। अब आप क्या समझते हैं इस प्रश्न को लेकर के? आपको एक चीज जो छुपा है उसे पहले सॉल्व करना पड़ेगा। क्या छुपा है? कार्य क्षमता दिया ही नहीं है और मजदूरी कार्य क्षमता से मिलती है। इसका मतलब हम पहले निकालें कि कार्य क्षमता क्या है ए और बी की। तो फिर से वही प्रक्रिया जो अभी मैंने किया था कि समय और कार्य क्षमता का बिल्कुल उल्टा संबंध होता है। अब इसमें ए किसी काम को 15 दिन में करता है तो ए के सामने हमने क्या लिख दिया 15, और बी उसी काम को 20 दिन में करता है तो बी के सामने लिख दिया 20। अब चूंकि जब दो ही लोग हैं तो कार्य क्षमता निकालने के लिए आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, इसको उलट दीजिए। हाँ, तीन लोग होते तब आप नीचे बटे एक बटे एक करके उलटते और फिर लघुत्तम निकालते तब करते, लेकिन दो ही लोग हैं तो उलट दीजिए। 5 से कट जाएगा, 5 चौक 20, 5 तिहाई 15, यानी इनकी कार्य क्षमता का अनुपात क्या आ गया 4:3। अब मजदूरी उनको 4:3 के ही हिसाब से मिलेगी। तो साफ साफ दिया है कि ए को प्रतिदिन 320 मिलता है, तो ए की कार्य क्षमता का अनुपात 4 है, तो 4 को मिलता है 320, तो बी यानी कि 3 को कितना मिलेगा? बहुत सरल, 4 बराबर 320, तो 1 बराबर 4 अट्ठे 32, 80 रुपए। तो 3 बराबर क्या होगा, 3 गुणित 80 यानी 240 रुपए। तो आप दोनों चीज समझ गए। जब प्रश्न में सीधे कार्य क्षमता दिया हो, मजदूरी पूछे तो बहुत सरल हो जाता है कार्य क्षमता से मजदूरी निकालना, और अगर कार्य क्षमता नहीं दिया है, समय दिया है, तो पहले समय को कार्य क्षमता में बदलो, और कार्य क्षमता में कैसे बदलोगे ये आप देख ही चुके हो, फिर कार्य क्षमता से मजदूरी को निकालो। तो उम्मीद करता हूं कि कार्य क्षमता और समय से संबंधित जो प्रश्न आप सीखने वाले थे वो आज पूरी तरह से आप सीख गए हैं। और अब होमवर्क के रूप में आपके लिए एक प्रश्न है, इसको हल करिए और कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर लिखिए।
आप लोग कहते थे ना कि सर हमारा नाम नहीं लेते हैं, उत्तर सही बता देते हैं तब भी, तो वो बहुत सरल प्रश्न थे। अब नाम लेने की शुरुआत अब होगी, आज से होगी। तो आप रेगुलर देखिए और तुरंत आंसर दीजिए और आपका नाम यहां से लिया जाएगा। प्रश्न है आपके सामने स्क्रीन पर, ए किसी काम को बी से आधे समय में कर लेता है। ए किसी काम को बी से आधे समय में कर लेता है। यदि ए को 1000 रुपए मिलता है तो बी को कितना मिलेगा? ये सवाल है। इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में लिखिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।